बक्सर पुलिस इन दिनों अपराधियों को गिरफ्तार करने के लिए एक विशेष अभियान चला रही है। इस अभियान के तहत न सिर्फ अपराधियों का इतिहास खंगाला जा रहा है, बल्कि उन्हें गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भी पहुंचाया जा रहा है। बक्सर के एसपी मोहम्मद अब्दुल्लाह के नेतृत्व में ये अभियान चलाया जा रहा है। एसपी के इस बयान के बाद कई अपराधियों को पुलिस ने सलाखों के पीछे पहुंचा दिया है। गिरफ्तार अपराधियों में न केवल शराब माफिया हैं, बल्कि कई घटनाओं को अंजाम देने वाले शातिर अपराधी भी शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक अलग अलग मामलों में कुल 34 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। एसपी ने बताया कि आम लोगों को भी एसपी ने बताया कि आम लोगों का भी काफी सहयोग मिल रहा है।
एवरी अल्टरनेट डे जिला स्तरीय अभियान चलाया जा रहा है। शराब माफिया के विरुद्ध, अपराधियों के विरुद्ध और अवैध शस्त्र वगैरह के विरुद्ध, जिसमें अच्छी खासी सफलता मिल रही है। और रात जो अभियान चला था, उसमें कृष्णा ब्रह्मा थाने से 1824 बोतल इंग्लिश शराब जो है बरामद हुई, एक बोलेरो गाड़ी, ड्राइवर फरार हो गया। और सिकरौल थाना से एक बोतल दारू के साथ दो पियक्कड़ जो है वो पकड़े गए हैं। कुल चौंतीस गिरफ्तारियां हुई हैं, जिनमें दहेज हत्या, हत्या, लूट के भी अपराधी हैं।
पुलिस के इस अभियान से जहां अपराधियों में हड़कंप मचा हुआ है, तो वहीं आम लोग काफी खुश दिखाई दे रहे हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए बक्सर से संजय उपाध्याय की रिपोर्ट।